चिंता इस बात की होनी चाहिए कि बिहार की जो हकमारी हो रही है, क्या उस दिशा में कोई पहल होगी? बिहार, बंगाल, उड़ीसा जैसे राज्य पिछड़े राज्य हैं, क्या उनको हक मिलेगा? क्या उनको विकास का हक मिलने का अधिकार है या नहीं? ये सवाल महत्वपूर्ण होगा।
नमस्कार, आप देख रहे हैं फर्स्ट बिहार, मैं हूं आपके साथ शैलेंद्र कुमार। कल 10 दिसंबर को बिहार में केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह का आगमन है। आगमन इस बात को लेकर है, पूर्वी परिषद क्षेत्र की बैठक बिहार में होनी है, जिसके चार राज्यों के मुख्यमंत्री इस बैठक में सम्मिलित होंगे। चार राज्य, बंगाल के मुख्यमंत्री ममता बनर्जी, झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन, उड़ीसा के मुख्यमंत्री और बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार। इस मुख्य रूप से इस बैठक में ये चार राज्यों की विकास के मुद्दे को लेकर समीक्षा पर बातचीत की गई की जाएगी। अमित शाह इस पर सर्वेक्षण करेंगे राज्य भर और इस सब बैठक को लेकर सारी तैयारियां पूरी कर ली गया। हमारे साथ बातचीत करने के लिए JDU के प्रवक्ता नीरज कुमार है। नीरज कुमार से जानेंगे कि सर, कल अमित शाह का बिहार दौरा है, समीक्षा बैठक में सम्मिलित होने के लिए चार राज्यों के मुख्यमंत्री इस बैठक में सम्मिलित होंगे।
देखिए, त्रयोदशी के दिन बैठक है, बड़ा महत्वपूर्ण दिन होता है। उस दिन सत्य ही बोला जाता है। असत्य बोलने पर दंड के भागी भी सनातन धर्म में लोग बनते हैं। तो हमारी उम्मीद है कि चूंकि ये पिछड़े राज्यों के माननीय मुख्यमंत्री जी बैठक में भाग लेंगे, तो आदरणीय गृह मंत्री जी जरूर यह स्पष्ट करेंगे कि एक लाख पच्चीस हजार करोड़ का जो पैकेज था आदरणीय गृह मंत्री जी, जो बाबू वीर कुंवर सिंह की आत्मा आज भी परेशान है कि यह 18 अगस्त 2015 को जारी किया गया था, आठ साल हो गए लगभग। उदाहरण स्वरूप एक ही चावल, एक चावल से पता चल जाता है कि चावल पका है कि नहीं। एक हजार एक हजार छः सौ पचास करोड़ कृषि यांत्रिकीकरण के लिए दिया गया, अब तक मात्र 150 करोड़ 34 लाख रुपया दिया गया है। और पूरे बिहार में मैं खोज रहा हूं कि कौशल विकास विश्वविद्यालय कहां बना है। आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने कौशल विकास विश्वविद्यालय के लिए एक हजार करोड़ रुपया के लगभग दिया। एयरपोर्ट वाला तो जानते ही हैं कि खुल गया पूर्णिया में एयरपोर्ट, उसके लिए भी पैसा देने की बात थी। तो ये सारी जो योजनाएं हैं, उन योजनाओं की अद्यतन स्थिति बता दीजिए। और चुनावी लाभ के लिए आपने अगर विशेष दर्जा की बात की, आखिर कौन सा गुनाह बिहार का है? क्या आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी जनता के बीच यह वायदा करते हैं कि कोसी की त्रासदी से हम आपको मुक्ति दिला देंगे? उनका वीडियो है। और आदरणीय प्रधानमंत्री जी संभवतः नेपाल पांच बार जाते हैं, बाबा पशुपतिनाथ से मिलते हैं, नेपाल के राष्ट्राध्यक्ष से मिलते हैं, लेकिन बिहार को उससे मुक्ति मिले इस सवाल पर उनकी जुबान नहीं खुलती है। तो हम जानना चाहते हैं कि बिहार ने कौन सा गुनाह किया कि गुजरात का कच्छ हो और या सौराष्ट्र के क्षेत्र के बड़े हिस्से हो, इसको आप संविधान के तहत आप विशेष श्रेणी का दर्जा दिए हुए हैं। और वह कारण क्या था? सुखाड़ का। तो इतने लम गुजरात मॉडल पर आपने वोट मांगा और गुजरात मॉडल पर आप वोट मांग रहे हैं, और आज भी गुजरात के नौ जिले को विशेष क्षेत्र का दर्जा हासिल है, महाराष्ट्र के दो जिले को विशेष दर्जे श्रेणी का है हासिल। तो बिहार ने कौन सा गुनाह किया है? विशेष पैकेज पूरा कीजिएगा नहीं, हालांकि उसमें रीपैकेजिंग है, बहुत सारी योजनाएं पहले से योजनाएं चल रही थी, तो री वो दीजिएगा नहीं, विशेष श्रेणी दीजिएगा नहीं, बाढ़ से हम प्रभावित रहेंगे तो प्राकृतिक आपदा में उसको दीजिएगा नहीं। तो आखिर बिहार का गुनाह क्या है? और आप प्रवचन करते हैं कि हम पैसा बहुत दे रहे हैं। हम आपसे कृपा करके जानना चाहते हैं आपके माध्यम से कि आदरणीय आदरणीय गृह मंत्री जी, क्या समाज के पिछड़े वर्ग के लोग, अति पिछड़ा समुदाय यही है, क्या उसने क्या गुनाह किया है कि कक्षा एक से आठ तक आपने छात्रवृत्ति बंद कर दिया? समाज के सवर्ण समुदाय से आपको कौन सी ऐसी घृणा है कि आप उन उन बच्चों को स्कॉलरशिप नहीं देते हैं पढ़ने के लिए? दलित समुदाय के जो बच्चे हैं, बाबू जगजीवन राम छात्रावास योजना चलती थी, चूंकि उनके नाम के आगे बाबू लगा हुआ था तो आपने छात्रावास योजना बंद कर दिया। तो क्या दलितों को गद्दा पर सोने का अधिकार नहीं? क्या सामान्य कोटि के छात्रों को पढ़ने का अधिकार नहीं? क्या पिछड़ा वर्ग और अति पिछड़ा को पढ़ने का अधिकार नहीं? ये तो शिक्षा के अधिकार कानून पर उल्लंघन है सीधा। इसलिए हम उम्मीद करते हैं कि सच सच बोलिएगा भाई, ऐसा नहीं कि फिर दुर्गंध कुछ फैला दीजिए।
तब आपको लगता है कि अमित शाह सच नहीं बोलते हैं?
अरे भाई सच बोलते थे, पूर्णिया में टोल पर अभी तक एयरपोर्ट वहाँ पर टेकअप हो रहा है, टेकअप हो रहा हो रहा है। दर मान लीजिए दरभंगा में एम्स कहाँ खुल गया?
सर, खास इसलिए इस बैठक को माना जा रहा है कि इससे पहले कल बंगाल में बैठक हुई थी जहां पर मुख्यमंत्री को जाना था, वो बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार बैठक में शामिल नहीं हुए थे। उनके उनका रिप्रेजेंट में वहां पर विजय कुमार चौधरी गए थे, वित्त मंत्री, उप मुख्यमंत्री तेजस्वी प्रसाद यादव गए थे। इसलिए ये बैठक खास है और छब्बीसवीं बैठक है बिहार में, ये पांचवीं बार बैठक हो रही है।
अरे कोई ऐसा थोड़े है कि जैसे जी ट्वेंटी का मार्केटिंग कर लिए ही, जी ट्वेंटी के बैठक बारे में जानते हैं ना, कितना बड़ा गुनाह नरेंद्र मोदी ने किया। जो हमारा हिंदुस्तान का प्रतीक चिन्ह है अशोक चक्र, सोने और चांदी की थाली में प्रतीक चिन्ह को रखवा दिया। लगता है हाथ धुलवाने की मंशा थी क्या? अरे भाई, ये तो रूटीन बैठक होती है पूर्वोत्तर क्षेत्र में और मंत्री परिषद की सामूहिक जिम्मेवारी होती है। ऐसा नहीं है जो विजन वहां पर कलकत्ता की बैठक में डिप्टी सीएम ने और माननीय विजय कुमार चौधरी जी ने दिया, वो राज्य सरकार का व्यू होता है। इसलिए चिंता इस बात की होनी चाहिए कि बिहार की जो हकमारी हो रही है, क्या उस दिशा में कोई पहल होगी? क्या बिहार, बंगाल, उड़ीसा जैसे राज्य पिछड़े राज्य हैं, क्या उनको हक मिलेगा? क्या उनको विकास का हक मिलने का अधिकार है या नहीं? ये सवाल महत्वपूर्ण होगा।
चलिए देखिए, ये हमारे साथ बातचीत कर रहे थे JDU के प्रवक्ता नीरज कुमार। तमाम सवालों को जवाब दिया। तमाम खबरों के साथ बने रहे फर्स्ट बिहार से शैलेंद्र कुमार।
पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है।
ये लो मुंह मीठा करो, आज मैंने अपना जॉब छोड़ दिया, अब हम पूर्णिया वापस जाएंगे।
जॉब छोड़ दिया है मतलब? ये घर कैसे चलेगा, हम करेंगे क्या और माँ बाबूजी क्या बोलेंगे?
इसलिए मैं एक और मिठाई का डब्बा लाया, अपने बिजनेस के लिए लोन अप्रूव हो गया।
अरे लोन अप्रूव हो गया वो तो ठीक है, लेकिन पूर्णिया में हम रहेंगे कहाँ? अपना घर भी तो नहीं है वहाँ।
इसलिए तो एक और मिठाई का डब्बा अलग से लाया हूं। हमने पूर्णिया में घर ले लिया है, पूर्णिया के ई होम्स पैनोरमा में।
पूर्णिया में पैनोरमा ग्रुप लेकर आए हैं ई होम्स पैनोरमा, बड़ा घर, आलीशान जिंदगी और अत्याधुनिक सुविधाओं के संग।
अरे अरे, अब क्यों मुंह मीठा करवा रही हो?
क्योंकि हम घर वापसी जो कर रहे हैं।
घर वापसी की खुशी पूर्णिया में ई होम्स पैनोरमा के संग। E Homes Panorama, luxurious lifestyle redefined.